इंटर पास सभी छात्र अब BA, BSc, BCom part one में एडमिशन लेने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि अब टाइम बिल्कुल नहीं है। सभी University में नई अपडेट जारी कर दी गई है। सभी छात्र यहां पे एडमिशन ले सकते हैं, चाहे आप फर्स्ट डिवीजन पास हैं, सेकेंड डिवीजन पास हैं या थर्ड डिवीजन पास हैं। Online Admission की बारी आ गई, सारे डॉक्यूमेंट को तैयार रखकर आप डायरेक्ट यहाँ पे Online Admission की प्रक्रिया शुरू हो गई है। तो फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। चैनल पर पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक कर लेंगे ताकि बिहार की हर लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, एक एक University का यहाँ पे अपडेट बताने जा रहा हूँ। आज की करंट अपडेट सिर्फ और सिर्फ आपको ABHISHEK Tutorial पे देखने को मिल रही है। तो आइए जानते हैं सभी University का कैसे आपको ऑनलाइन करना है। तो यहाँ पे पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय का भी अपडेट नया आ गया है। सभी विश्वविद्यालय का अपडेट यहाँ पे जारी कर दिया गया है। सीट खाली रही तो अच्छी सीटों पर भी सामान्य नामांकन होगा, यानी अगर आप ठीक है, आपका परसेंटेज ज़्यादा नहीं है, क्योंकि 45% से कम रहने पर आप ऑनर्स पेपर नहीं ले पाते हैं। तो इस कंडीशन में अगर सीट खाली रह गया तो ऐसे में सामान्य नामांकन जो है किया जाएगा, बिना Online Admission के ही छात्र जो है नामांकन कर पाएंगे। ठीक है, ठीक है, तो देख सकते हैं कि पाटलिपुत्र University में भी एडमिशन की प्रक्रिया यहाँ पे शुरू हो रही है। सीट अगर खाली रह गया Online Admission के बाद, ठीक है, तो आरक्षित सीटों पर सामान्य नामांकन होगा, यानी अगर सीट खाली बचा रह जाता है तो बिना ऑनलाइन ऑफलाइन एडमिशन भी शुरू कर दिया जाएगा, लेकिन सीट खाली रहने की स्थिति में, क्योंकि आपको बता दें कि पाटलिपुत्र University हो या किसी भी University में आपको ऑनर्स पेपर लेने के लिए कम से कम 45% एक सब्जेक्ट में होना चाहिए। ध्यान रखेंगे जो थर्ड डिवीजन है वो भी एडमिशन ले सकता है, लेकिन किसी न किसी एक सब्जेक्ट में आपको 45% होना चाहिए जिसे आप ऑनर्स पेपर बनाते हैं। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आगे क्या कहा गया है। जैसा कि आपको पता है कि पटना विश्वविद्यालय में पहले ही नामांकन शुरू कर दी गई, अब पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय में नामांकन शुरू हो रहा है। ठीक है, नामांकन के लिए 3 मेरिट लिस्ट जारी होगी। ठीक है, अगर आपका पहली मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है तो घबराना नहीं है, इसके लिए 3 मेरिट लिस्ट आएगा। इसके बाद भी अगर सीटें खाली रह जाती है तो चौथा राउंड में सीट को डी रिजर्व कर नामांकन लिया जाएगा। ठीक है, अगर 3 मेरिट लिस्ट में भी आपका नाम नहीं आता है और सीट अगर बचा रह जाता है तो आप डायरेक्ट कॉलेज जाकर जो भी आपका कॉलेज है उसका लिस्ट आएगा, जिस कॉलेज में जितना सीट खाली है डायरेक्ट आप वहां जाके एडमिशन ले सकते हैं। इस नए नियमावली में, क्योंकि ये नया नियम जारी किया गया है, शामिल करने की तैयारी चल रही है। इसके बाद भी सीट खाली रही तो स्पॉट राउंड पहले की तरह ही एक बार फिर पोर्टल खोलकर नामांकन ओपन कर दिया जाएगा। आरक्षित सीटों पर किसी भी वर्ग के छात्र जो हैं नामांकन ले पाएंगे, चाहे वो किसी भी जाति के हो। ठीक है, तो इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ पे नामांकन की प्रक्रिया जो है पाटलिपुत्र University में भी शुरू करने जा रहे हैं। सभी छात्र यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। बिहार बोर्ड के बच्चे, आप सबके लिए एक धमाकेदार खबर। डाउटनट के बारे में आप तो जानते ही होंगे, जहां कोई भी सवाल को स्कैन करके आप बस पांच सेकंड में अपने कोई भी सवाल का वीडियो सोल्यूशन पा सकते हैं। वही डाउटनट इस बार बिहार में टॉपर्स की लड़ी लगा दी है। यहां पर रहे बच्चे रैंक वन, जी हां रैंक वन के साथ साथ रैंक फोर, रैंक फाइव, रैंक सेवन और रैंक एट हासिल किए हैं। इस जोश को कायम रखते हुए डाउटनट ने अपने अगले बैच, जिसका नाम है हासिल बैच, लॉन्च किया है, जो कुछ ही दिनों में शुरू होने वाला है। तो अगर आप कक्षा दसवीं या बारहवीं बिहार बोर्ड हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो आज ही जाइए और अपने आप को हासिल बैच के लिए नीचे दिए गए लिंक पर जाकर रजिस्टर करें, जहां 10 साल से अधिक एक्सपीरियंस टीचर की टीम आपको टॉपर बनाने में जी जान लगा देगी। तो जल्दी से जाइए और खुद को रजिस्टर कीजिए। वही बात करें यहाँ पे मुजफ्फरपुर University की, तो मुजफ्फरपुर University में पाँच मई से ही अपडेट था कि पाँच मई से ही आपका ऑनलाइन एडमिशन की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तो जो भी मुजफ्फरपुर University के छात्र हैं वो भी अपना एडमिशन ले सकते हैं। सोच समझ कर एडमिशन लेना, क्योंकि बहुत सारे कॉलेज को लिस्ट से हटा दिया गया है। तो मुजफ्फरपुर University के लिए पहले ही मैं वार्निंग दे दिया हूँ कि इस University में एडमिशन लेने के लिए काफ़ी आपको सोचना होगा। यही पाटलिपुत्र University की बात करें, ठीक है, तो आप अपने मनपसंद कॉलेज में आराम से एडमिशन ले सकते हैं। आपको कॉलेज चूज करना होगा और ये बहुत अच्छी University में काउंट होती है। पटना University के बाद आपका सेकेंड नंबर पर पाटलिपुत्र University का ही नंबर आता है। तो इसमें नामांकन के लिए बहुत ज़्यादा भीड़ होगी, तो आप जल्दी से इसके लिए सारे डॉक्यूमेंट रेडी रखिएगा, नहीं तो पिछड़ जाइएगा तो सीट बहुत कम बचेगा। अब देखिए आगे अपडेट सभी का बता रहा हूँ कैसे ऑनलाइन करना है, सारी प्रक्रिया आपको दिखा रहा हूँ। बस पूरी वीडियो आप लोग ध्यान से देखिएगा, उसके बाद कमेंट कीजिएगा, ठीक है। पूरी वीडियो देखने के बाद सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। करने के लिए मैं सीधे आपको Bihar help dot in पे लेके जा रहा हूं, ठीक है, जहां से आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं। एक एक University जो अपडेट है सभी को मैं दे रहा हूं कि किस University में किस दिन से होने जा रहा है। बस पूरी वीडियो आप लोग ध्यान से देखते रहिए। देखिए बिहार ग्रेजुएशन एडमिशन यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ, नीचे की ओर जाऊँगा और आपको यहाँ से सभी University का लिंक मिलेगा जहाँ से आप डायरेक्ट ऑनलाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बता दूँ कि पटना University में ऑनलाइन की प्रक्रिया शुरू है, ठीक है। पाटलिपुत्र University में जो ऑनलाइन के लिए अपडेट जारी कर दिया गया है कि अगले कुछ एक सौ दो दिनों में ऑनलाइन की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सभी प्रारूप तैयार कर लिए गए हैं। तिलका मांझी University भागलपुर की बात कीजिए तो यहाँ पे एडमिशन पहले ही शुरू है। ललित नारायण दरभंगा University की बात की जाए तो ललित नारायण दरभंगा University में छात्रों को थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। बोध गया जो है, बोध गया भी छात्रों के इंतजार कराएगी क्योंकि इसमें मामला फंसा हुआ है। वहीं आरा University की बात करें तो आरा में भी मामला फंसा हुआ है, छात्रों का विरोध चल रहा है क्योंकि जो आ, सेशन है, पिछला सेशन बहुत ज़्यादा लेट हो गया है। छपरा University की बात करें तो छपरा University में छात्रों को मई तक लास्ट तक वेट करना होगा। वहीं मधेपुरा University की बात करें तो मधेपुरा University में मई के तीसरे सप्ताह में एडमिशन शुरू होने की उम्मीद लगाई जा रही है। वहीं बात करें पूर्णिया University तो पूर्णिया University हमेशा पीछे रहती है और इस बार भी पीछे ही चल रही है।
आपको उम्मीद लगा सकते हैं मई के लास्ट या जून के प्रथम सप्ताह में एडमिशन की प्रक्रिया पूर्णिया University शुरू कर सकती है। वही मुजफ्फर University जो है बार बार डेट आगे पीछे करता हुआ यहाँ पे 20 अप्रैल से ही एडमिशन शुरू होना था, लेकिन 5 मई का डेट जारी किया और 5 मई से ऑनलाइन की प्रक्रिया शुरू करने की बात मुजफ्फरपुर University ने शुरू की है। वहीं मुंगेर University अभी तक सोया हुआ है, कोई भी अपडेट जारी नहीं कर रहा है। हालांकि उम्मीद लगाई जा रही है कि आप मई के लास्ट तक एडमिशन की प्रक्रिया शुरू कर सकते हैं। वहीं पाटलिपुत्र University जो है अब एडमिशन के लिए तैयार हो गया है। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, सीधे लेकर चलते हैं पाटलिपुत्र University पटना पे। यहाँ पे माने देख सकते हैं कि न्यूज़पेपर में भी प्रकाशित किया गया था, चार मई का लेटेस्ट अपडेट यहाँ पे जारी किया गया था कि पाटलिपुत्र University जो है अगले दो से तीन दिनों में प्रक्रिया जो है वो शुरू कर देगी। पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय जल्द ही नामांकन प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी चल रही है। सभी प्रारूप तैयार कर लिए गए हैं, ठीक है, पोर्टल जो है तैयार है। तो आप लोग अभी ही अपना कॉलेज लिस्ट तैयार कर लें कि आपको किस कॉलेज में अप्लाई करना है। इससे क्या होगा कि आपको दिक्कत नहीं होगा कि बाद में अगर अप्लाई कर लेते हैं और आपको लगता है कि नहीं मुझे इस कॉलेज में नहीं दूसरे कॉलेज में लेना था जिससे मेरा एडमिशन नहीं हो पाया, पहले मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आ पाया, तो उसमें क्या होता है कि आपका एक चांस खत्म हो जाता है और सेकेंड मेरिट लिस्ट में आपको वो मनपसंद कॉलेज नहीं मिल पाते हैं जिसमें आपने उम्मीद लगा रखा था। इसलिए आप लोग जो भी आपका मनपसंद कॉलेज है, चाहे वो कॉमर्स कॉलेज पटना हो या एन कॉलेज हो, जो भी आपका मनपसंद कॉलेज है, आप अपने मनपसंद लिस्ट बना लें, जो भी आपका मार्क्स है, ठीक है, मार्क्स के अकॉर्डिंग लिस्ट बनाएं, क्योंकि पाटलिपुत्र University में बहुत सारे कॉलेज अच्छे अच्छे कॉलेज भी हैं जिनका कटअप थोड़ा हाई चला जाता है। तो इस बात का ध्यान रखें कि आपको कौन सा ऑनर्स पेपर लेना है, तो ऑनर्स पेपर के अनुसार ही कॉलेज का चयन करें, ठीक है। और दूसरी बड़ी बात कि आपको बता दें, जब भी कॉलेज का चयन करें तो पिछले साल का कटअप भी देख लें कि पिछले साल इस कॉलेज का क्या कटअप रहा था, पहली मेरिट लिस्ट में मेरा जो मार्क्स है उसके अनुसार मेरा एडमिशन इसमें हो पाएगा या नहीं। तो इस बात सभी जानकारी यहाँ पे इस चैनल पे भी मैं दे दूंगा, तो बिल्कुल इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। जल्दी मैं कटअप लिस्ट का एक वीडियो पाटलिपुत्र University के लिए स्पेशल लेकर आ रहा हूँ, तो बने रहिए इस चैनल पर, वीडियो को शेयर जरूर करें। मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई अपडेट के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thanks for watching this video.